लग रहा है फ्रीबीज का जमाना लदता जा रहा है। राजनीतिक पार्टियों के लिए ये दो धारी तलवार साबित हो रहा है। राहुल गांधी के पंच दावे के साथ सत्ता में आई कर्नाटक की सिद्धारमैया सरकार का हाल यही हो रहा है। कांग्रेस का तो और राज्यों में भी इसी तरह का हाल है। पहले हिमाचल में सुक्खू सरकार में शिक्षकों को सैलरी मिलने पर बवाल मचा और अब कर्नाटक सरकार की तरफ से पहले महिलाओं के लिए बस सेवा फ्री करना और इससे पीछे हटने की बात करना इसी तरफ इशारा करता है। अब इसी को लेकर खुद कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपनी ही पार्टी को जबरदस्त तरीके से फटकार लगाई है। नमस्कार, capital TV की स्पेशल स्टोरी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ परवीन शेख। कर्नाटक सरकार आर्थिक संकट से जूझ रही है। इस बीच कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने पार्टी नेताओं और सरकार को खरी खरी सुनाई है। खड़गे ने साफ कहा है कि उतनी ही गारंटी का वादा करें जितना दे सके, वरना सरकार दिवालियापन की तरफ चली जाएगी। दरअसल खड़गे यहां चुनाव अभियान में कांग्रेस के घोषणा पत्र के वादों पर चर्चा कर रहे थे। उन्होंने कहा,
आपने प्रदेश यानी कर्नाटक में पांच गारंटी का वादा किया था, आपको देखकर हमने महाराष्ट्र में पांच गारंटी का वादा किया है। आज आपने बताया कि आप एक गारंटी रद्द कर देंगे। ऐसा लगता है कि आप सब अखबार नहीं पढ़ते, लेकिन मैंने अखबार पढ़ा इसलिए बता रहा हूँ। हम आपकी यानी कर्नाटक सरकार के कार्यक्रमों को महाराष्ट्र में दोहराने के लिए काम कर रहे हैं। मैंने उनसे यानी महाराष्ट्र कांग्रेस नेताओं से कहा है कि पाँच, छह, सात या आठ गारंटी के वादे मत करते रहो, इसके बजाय ऐसे वादे करो जो आपके बजट के अनुरूप हों।
इतना ही नहीं, खड़गे ने पार्टी नेताओं को चेताया और कहा कि आप बजट पर विचार किए बिना वादे करते हैं तो ये दिवालियापन की तरफ ले जाएगा। सड़कों पर रेत डालने के भी पैसे नहीं होंगे। अगर ये सरकार असफल हुई तो इसका असर आने वाली पीढ़ियों पर पड़ेगा। इससे बदनामी होगी और सरकार को अगले दस सालों तक प्रतिबंधों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए बजट पर सावधानी से विचार करने की जरूरत है। खड़गे ने कहा था कि यहां तक कि राहुल गांधी ने भी कहा कि हम बजट के आधार पर महाराष्ट्र में गारंटी की घोषणा करेंगे, तब तक किसी निष्कर्ष पर ना पहुंचे। पंद्रह दिनों की गहन चर्चा के बाद अब महाराष्ट्र चुनाव की गारंटियों ने आकार ले लिया है। हम इसकी घोषणा नागपुर और मुंबई में करेंगे।
चुनाव में कांग्रेस ने दी थी पांच गारंटी।
आपको बता दें कि कर्नाटक चुनाव में कांग्रेस ने लोगों के सामने पांच बड़ी गारंटियां दी थी। इनमें गृह लक्ष्मी योजना के तहत महिलाओं को हर महीने दो हजार रुपए, युवा निधि के तहत बेरोजगार ग्रेजुएट्स को दो साल के लिए तीन हजार रुपए, डिप्लोमा धारकों को पंद्रह सौ रुपए, अन्न भाग्य योजना में गरीबी रेखा के नीचे हर परिवार को हर महीने प्रति व्यक्ति दस किलोग्राम चावल और सखी कार्यक्रम के तहत महिलाओं के लिए सरकारी बसों में मुफ्त यात्रा और गृह ज्योति योजना के तहत हर घर को दो सौ यूनिट मुफ्त बिजली दिए जाने का वादा किया था।
वित्तीय संकट से जूझ रही है कर्नाटक सरकार।
जानकारों का कहना था कि अगर कांग्रेस पांचों गारंटी पूरी करती है तो इससे कर्नाटक का राजस्व घाटा साठ हजार करोड़ रुपए से बढ़कर एक लाख चौदह हजार करोड़ रुपए हो जाएगा और राज्य के कुल बजट का लगभग साढ़े इक्कीस फीसदी भाग है। कर्नाटक में अभी लगभग पांच लाख करोड़ रुपए का पहले से ही कर्ज है, ऐसे में ये कर्ज और बढ़ सकता है। बीजेपी का कहना है कि कर्नाटक सरकार वित्तीय संकट से जूझ रही है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री पर भ्रष्टाचार के कई आरोप हैं। पिछले साल कर्नाटक के डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार ने कहा था कि चुनाव के वक्त कांग्रेस ने जो पांच गारंटियां दी थी उन्हें पूरा करने के लिए चालीस हजार करोड़ रुपए अलग से रखे गए हैं, इसलिए इस साल नए डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए पैसा नहीं दे सकते हैं।
शिवकुमार ने क्या-क्या किया दावा?
वहीं कर्नाटक के डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार ने कहा है कि कर्नाटक में सभी महिलाओं के लिए मुफ्त बस सेवा योजना शक्ति योजना पर फिर से विचार करने की जरूरत है। ये योजना 2023 में मौजूदा कांग्रेस सरकार के सत्ता में आने के बाद लागू की गई थी। उन्होंने कहा कि सरकार को महिलाओं के एक वर्ग से अनुरोध मिल रहे हैं, उन्हें सरकारी बसों में यात्रा करते समय टिकट का भुगतान करने की अनुमति दी जाए। पत्रकारों से बात करते हुए शिवकुमार ने कहा,
कई महिलाएं सोशल मीडिया और ईमेल के जरिए हमसे संपर्क कर रही हैं कि वो अपनी टिकट के पैसे देना चाहती हैं। हम इस पर चर्चा करेंगे। कंडक्टरों द्वारा टिकट के पैसे ना लेने की शिकायतें भी हैं। करीब पाँच दस प्रतिशत महिलाओं का कहना है कि कंडक्टर स्वेच्छा से टिकट देने के बावजूद भी पैसे नहीं लेते हैं। मैं जल्द ही इस पर चर्चा करने के लिए परिवहन मंत्री रामलिंगा रेड्डी के साथ बैठक करूंगा।
कर्नाटक में चार सरकारी बस निगम हैं और ये योजना सभी चार निकायों पर लागू होती है। कांग्रेस पार्टी का ये भी मानना है कि इस योजना ने 2023 में कर्नाटक में विधानसभा चुनाव जीतने में कांग्रेस की मदद करने में अहम भूमिका निभाई। बाद में पार्टी ने पड़ोसी राज्य तेलंगाना में भी इसी तरह की योजना का वादा किया और उसे लागू किया, जहां महिलाओं के लिए बस यात्रा मुफ्त है।
क्या है शक्ति योजना?
आपको बता दें कि शक्ति योजना केवल कर्नाटक की साधारण राज्य संचालित बस सेवाओं पर लागू होती है। Airavat, Airavat club class, Airavat gold class, Ambari, Ambari dream class, Ambari Utsav, fly bus, Vayu Vraj, Vraj non AC sleeper, Rajhans और ईवी पावर प्लस एसी बसें इस योजना से बाहर हैं। ये योजना राज्य से बाहर जाने वाली बसों पर लागू नहीं होती है। केएसआरटीसी, एनडब्ल्यूकेआरटीसी और केकेआरटीसी की साधारण और एक्सप्रेस बसों में 50% सीटें पुरुषों के लिए आरक्षित होंगी।
बीजेपी ने किया कटाक्ष।
चुनाव जीतने के लिए कांग्रेस खूब मनमाना वादा करती है, लेकिन जब बारी वादा पूरा करने की आई तो हालत खस्ता हो रही है। कर्नाटक सरकार का खजाना खाली होने की कगार पर है। दूसरी तरफ यहां कांग्रेस की कर्नाटक सरकार फ्री योजनाएं शुरू कर रही है। ऐसे में राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने खुद ही अपनी ही कांग्रेस सरकार को खरी खोटी सुनाई, तो इधर बीजेपी भी मौके पर चौका लगाने में जुट गई। कांग्रेस और राहुल गांधी पर बीजेपी नेता जमकर निशाना साध रहे हैं। दरअसल कर्नाटक में मुफ्त बस योजना पर समीक्षा की बातों पर खड़गे ने नाराजगी जताई। साथ ही कहा कि उतना ही वादा कीजिए जितना पूरा हो जाए। दरअसल डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार का एक बयान आया था कि राज्य सरकार जो है वो शक्ति गारंटी योजना की समीक्षा करेगी और इस स्कीम के तहत राज्य में महिलाओं को मुफ्त बस यात्रा की सुविधा मिलती है। अब खड़गे के इसी बयान को भारतीय जनता पार्टी भुनाने में लग गई। साथ ही राहुल गांधी के खटाखट बयान पर भी अटैक किया गया। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा है कि कल कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि हमें उतनी ही गारंटी देनी चाहिए जितनी हमारा बजट अनुमति देता है। जोशी ने कहा कि मुख्यमंत्री और डिप्टी सीएम और दूसरे मंत्रियों के बीच मतभेद के बारे में भी बात की। देश भर में कई राज्यों में कांग्रेस झूठे वादे कर रही है और गारंटी को लागू नहीं कर रही है। वो इस तरह के वादे सिर्फ वोटों के लिए करती है।
रविशंकर ने राहुल गांधी पर साधा निशाना।
बीजेपी नेता रविशंकर प्रसाद ने कहा कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने यह माना है कि हमें सिर्फ उन्हीं चीजों के लिए घोषणा करनी चाहिए जिनके लिए हमारे पास बजटीय प्रावधान हो और वित्तीय उपलब्धता यानी पैसा हो। इसके बाद रविशंकर ने खड़गे पर कटाक्ष किया और कहा, क्या उन्हें भारतीय राजनीति में खटाखट शब्द लाने वाले राहुल गांधी को ये पाठ नहीं पढ़ाना चाहिए? राहुल गांधी तो घोषणाएं करने में माहिर है। रविशंकर ने कहा कि वो सिर्फ घोषणाएं करते हैं और वोटों की खातिर जनता को बेवकूफ बनाते हैं और फिर अपने वादों को लागू नहीं करते। कर्नाटक में कांग्रेस ने पांच गारंटी की घोषणा की थी। आज वो मुफ्त बस योजना शक्ति की समीक्षा करने की बात कर रहे हैं। बीजेपी हमेशा अपने किए वादों को पूरा करती है।
हिमाचल प्रदेश सरकार का खाली हुआ खजाना।
आपको बता दें कि इससे पहले हिमाचल प्रदेश की कांग्रेस सरकार का खजाना खाली होने की भी बात सामने आई थी। हिमाचल प्रदेश में मंत्रियों और मुख्यमंत्रियों ने दो महीने का वेतन न लेने का फैसला किया। हिमाचल सरकार ने भी दावा किया कि वो जल्द इस संकट से उबर जाएगी। सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने सैलरी और पेंशन की नई तारीखों का ऐलान करते हुए कहा कि यह फैसला लोन पर खर्च होने वाले ब्याज से बचने के लिए लिया गया है। इससे सालाना 36 करोड़ रुपए की बचत होगी। सीएम ने इसे फाइनेंशियल डिसिप्लिन नाम दिया। वहीं एक बात यह भी कही कि प्रदेश पर फिलहाल चौरानवे हजार करोड़ रुपए का कर्ज है। पुराने लोन को चुकाने के लिए सरकार नए लोन ले रही है। मिलती जुलती स्थिति बिहार में लालू प्रसाद यादव के कार्यकाल में भी दिखती रही। सरकारी कर्मचारियों को महीनों तक वेतन का इंतजार करना पड़ता था। नब्बे के दशक में यूपी में भी कमोबेश यही हाल था। ये राजनीतिक और आर्थिक अस्थिरता का दौर था, जब स्टेट के सरकारी कोष में कथित तौर पर पैसे ही नहीं बचे थे।
राज्यों के पास कहां से आते हैं पैसे?
टैक्स इसका सबसे बड़ा सोर्स है। हर स्टेट के पास कई तरह के टैक्स लगाने का अधिकार होता है, जिसमें land revenue, state excise duty, गाड़ियों पर कर, एंटरटेनमेंट टैक्स ऐसी कई श्रेणियां। इसके अलावा जीएसटी में भी राज्य सरकार का हिस्सा होता है। खजाने का बड़ा हिस्सा यहीं से आता है। सरकारें अपने वित्तीय संसाधनों को इन्वेस्ट कर उससे भी ब्याज पाती हैं और हर राज्य की भौगोलिक स्थिति, आबादी के हिसाब से सेंटर उसे वित्तीय मदद देता है। ये सहायता अलग-अलग स्कीम, केंद्र की योजनाओं को पूरा करने और राजस्व में घाटे को पाटने के लिए भी दी जाती है। सेंटर जरूरत के मुताबिक राज्य को इंटरेस्ट फ्री लोन भी देता है, लेकिन हर लोन के साथ कुछ शर्तें होती है, जैसे योजनाओं को समय पर पूरा करना। अलग-अलग तरह के फंड भी होते हैं, जैसे डिजास्टर से हुए नुकसान को भरने के लिए एक मुश्त और किश्तों में भी दिए जाते हैं। अब देखना होगा खड़गे के अपनी ही पार्टी को फटकार लगाने के बाद क्या कुछ होता है। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।